है प्रेंध सांड बंपरोपे का पूरश्कार यह न जिनका डीजेएं सांड सर्विस लगा है प्रेंध रहा है है महरानी केकर यह उप्रता काल होते ही महरान प्रधिन जाग जाया करते थे लेकिन जागे आजहुना अबद पती कारण कवन विशेख आखिर ऐसा कौन सा कारण है कि हमेशा महाराज प्राते काल की मेला में जाकर आजाया करते थे लेकिर अभी तक महाराज नहीं जागे हैं जबकि रामजी सरकार कर राज्यविशेख होना है उत्सों की तयारी करनी है जाओ सुमंग जगावह जाई है मंत्री सुमंग आप मेलों में कहीं भी जा जा सकते हैं आप पर कोई रोक नहीं है आप जाए देखे कारण क्या है महाराज को जगा कर ला है सत्त है आप नहीं जा सकते मेलों तक मैं जा सकता हूं आप ही पर ध्यार करें मैं मेलों की ओड़ जा रहा हूं गये सुमंग तब रावर माही देख भयाब जाक डराए यह प्याने अक्दिस देखकर आज समंध मन में बैवित हो रहा है महाराज प्रदूपर लेटे हैं दू माराज चैजी माराज कुछ नहीं भोल रहे हैं drie समीप में माराणी के कई ख honor the at a अचानक यह क्या हो गया महराणी तो मथरी सुमंद पिनाम कर ला है मकरें महराज क्या हो गया महरानी क्या हो गया है तुम जाओ और राम कुबला के लाओ जो आधी जाब सुमय तहीं आब तु देखा आधार की ने पिता समुलेखा प्रसर रहो राम कुब आधार की ने पिता समुलेखा राम कुब तुमारी मजली माता के लिए तुम बुलाया है हमारे साथ चल जाए अरे मैया का ये भेज नहीं ये मैं क्या देख रहा हूं अली पिता जी मुच्छी तवस्था में माता धर्ती की गोद में सहिन कर रहे हैं पिता जी क्या हुआ आपको मंत्री जी क्या आपको कुछ पता है ये स्थिति कैसे बन गई मैया आपके चल्णों में आपका बेटा राम कोट कोटी नमन अरे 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 जीवन का पृथ्म दिन कि मैंने मैया को नमन किया लेकिन कोई आशीस यह भो भी आ क्या आपके बेटा राम से कोई अपराद हो गया है कि इस अपराद की बदले आप मुझसे नाराज है मां यदि आपके बेटा और राम से कोई भूल हुई है तोस भूल के बदले आप अपने बेटा राम को चाहे जितनी बड़ी सजा दे दो ये आपको बेटा राम हर सजा हस्ते हस्ते सुईकार लेगा लेकिन एक बार कह दो ना बेटा मीयाप कुछ नहीं बोलती कुछ नहीं बोलते Savannah इसथ देखिए पिटा जी आपको बुला रहा है बोलेज पिटा जी क्या हुआ क्या हुआ हे ने पीता हुआ यह क्या क्यों तुमको मुर्चा आई है या किसी रोग ने गेरा है या कोई विपदाई है मंत्री मंत्री माता माता मल्की मल्की माता माता यह यह ऐसे क्यों अग बुलाए है क्या मुझसे कुछ अपुराधे हुआ जो मेरे पिता रिसाए मा मा पिताजी के दुखका कारण मुझे शीक्र बताए मैं वही करूंगा जिससे पिताजी का दुख दूर हो जाए मैया मैया बोलिए क्या हुआ पिताजी को मुझे का हुँ मात बोलिए यह इस दिदी कैसे बन गई पिताजी मूर्चे तवस्था में क्यों मा मुझे का हुँ मात नात दुखना मुझे का हुँ मात मुझे का हुँ मात मुझे का हुँ मात का हाँ दुखना मुझे का हुँ मात मुझे का मुझे का हुँ मात मुझे का हुँ मात मुझे का हुँ मात मुझे का हुँ मुहका उमा आता हाते धूपे कार मुहका उमा आता हाते धूपे कार करिये यताना जही हो ए भीवान करिये यताना जही हो हे निवान मैं वही करूँगा मा जिससे पिताजी का दुख दूर हो जाए सीगरता करे क्रपा कर बताएं क्या हुआ पिताजी को पिताजी की ये इस्थिती नहीं देखी जाती मा नहीं देखी जाती राम मा तुमारे पिताजी पर मेरे दो बर्दान थे तो बस बही दो बर्दान में नेर्ण से मांग लिए बर्दान मांग लिए लोग है धर्ममान है गुर्वान है बहुत अच्छा किया लेकिन दोद्य वर्दान में क्या मांग एसा हो सकता है राम कि में तुमारे लिए कुछ ना रिम करे मां कने मेने तुमारे लिए चोदे वर्ष का बनबास मानगा क्या मा हाँ भाया भरत के लिए अयोध्या का सामराज मेरे लिए चोदे वर्ष का बनबास जै हो मा आपकी जै हो आप ही क्या संसावर की प्रतेग मा अपने पुत्र का हित चाहती है क्योंकि मेरी मा जानती थे कि मेरे यह भीया भरत का तो से आयुद्धा का सम्राज मांग लिया बो पुत्र बढ़भागी होते हैं जो माता-पिता के बचनों में अनुराग रखते हैं विश्वास रखते हैं सुन जननी सोई सुत बढ़भागी जो पितु मात बचन अनुरागी तनाय मात पितु तोसन हरा दुरलब जननी शकल संसारा भाईया भरत का तो आपने पूर हित कर दिया जब आप जानती थी कि बेटा राम का हित वन प्रखंड में है क्योंकि मेरी मा ये जानती थी कि मेरे बेटा राम का हित योध्या में नहीं है बन प्रखन में वो कैसे मुनिगण मिलन विसेस बन सबाइभात हित मूर मेरा हित कहां है वन प्रखन में मा मेरी यह जानती थी मा जब आप यह जानती थी तो यह 14 वर्स का समय क्यों दे दिया आपने 14 वर्स की आबधी क्यों लगा दी आपने जब आप मेरा पूर हित ही करना चाहती थी तो मेरे लिए आजीवन बन वास मांग लेती सारा जीवन बन प्रखन में ही यापन करता क्योंकि मुनिगण मिलन विसेस बन सबाइभात हित मोर तह महभित वायस बहुर सम्मत जन्नी तोर ल लेकिन मां आप मुझसे छिपाव कर रही है मुझे ना जाने क्यों प्रथम बार आपकी बात पर विश्वास नहीं हो रहा है छमा कर देना आप अपने बेटा राम को हाहा क्योंकि इतनी जोटी सी बात पर रकुल के सिंग इस तरह माता धर्ती की गोद में मूर्चित हो गए कारण कुछ और है क्या छिपा रही है आप मुझसे क्योंकि थोरह बात पिताय दुख भारी हो तप्रती तना मुह मातारी क्या छिपा रही है क्या सत्य है मां यही सत्य बेटा राम में भरत की सोगन का के के बस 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 मां बस भरत की सोगन बस मां मुझे पूंड यदि बात यही है मा तो हम सोयं बिचारा करते थे थोड़ा सा समय बनो में दें तब जानेंगे हम दुख्या है कुछ जीवन दुखी जनों में दें तो मा यदि आपकी अनुमती मिल्याए को आपके चरणों में प्रस्तुत हो जाओंगा आप जैसा आदेश करेंगी वही मेरे लिए सर्वपरी होगा चलना चाहिए राजमहलों की हो समाथ चाहर तैसा मैं सुनी सी उठी